शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को धूणने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट डिपलोई की भावरा पेट के पहाड़ीों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खोन से लत्पत शोड़ पर मिले आठ गोलियों के निशान पुश्पाटू में साड़ी कंगन नेल पॉलिश में अलू अर्जुन के लुक की असली कहानी क्या है पुश्पाटू से अलू अर्जुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीस हुआ तेड़ी गर्दन किये पुश पर आज नीले रंग में पुटा, शरीर पर साड़ी, एक हाथ में पिस्टॉल लेकिन उसी हाथ के नाखुनों पर नेल पॉलिश लगी है हाथों में छन चमकते गोल्डन कंगन है गले में कच्चे नीमबू की माला इस लुक की शोबा बढ़ाने का काम कर रही है अलू अर्जुन का ये लुक चोकाने वाला था लोगों ने उमीद की थी कि वो अपने सिगनेचर पोज में दिखेगा हाथ में बंदूक, बदन पर लूंगी बांदे या फिर दुश्मनों से लड़ रहा होगा लेकिन दोस्तों ये लुक चितोर की गंगम्मा जातरा से प्रेरित है क्या है गंगम्मा जातरा? अब उसके बारे में आपको थोड़ा बताते हैं ये एक फोक फेस्टिवल है जिसे करनाटक और आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है साथ दिनों तक चलने वाली गंगम्मा जातरा हर साल मई के महीने में मनायी जाती है इस दौरान भव्वे पुझा की जाती है कुछ जगा देवी का प्रसाद के रूप में मासाहारी भोजन चड़ाया जाता है साथ में से बीच के दो दिनों में यातरा निकलती है जहाँ पुरोश अपना वेश बदल कराते हैं, महिलाओं की तरह सज कर, उनकी तरह शिंगार कर इस यात्रा में हिस्सा लेते हैं संभव है कि पुषपटू में अलू अर्जुन का गिरदार भी ऐसी यात्रा में हिस्सा ले रहा होगा, तब ही उसने ऐसा वेश धरा हो लेकिन तिरुपती में मनाये जाने वाली गंगंमा जात्रा की कहानी बिलकुल विप्रीत है, लोग मानते हैं कि किसी जमाने में तिरुपती और आसपास की इलाकों पर पले गुंडेलू नाम का एक आदमी राज करता था, एकदम दुर्ष्ट दुराचारी किस्म का आदमी, मह गुंडूलू की नजर उन पर पड़ी, उसने उनके साथ दुर्वयभार करने की कोशिश की, देवी ने बदले में उस पर हमला कर दिया, लेकिन वो बच निकला, जाकर किसी अग्यात स्थान में छुप गया, उसे बाहर निकालने के लिए देवी ने एक यात्रा का आयोजन किया, तिरुपदी के लोग विचित रवेश धर कर पहार निकलते, गंगम्मा को कोशते, इस यात्रा में साथवे दिन पले गुंडूलू बाहर आ गया, जिसे ही वो बाहर आया, तभी गंगम्मा देवी ने उसे मार डाला, अगर पुश्पा 2 में पुश्पा राज जात्र में हिस्सा लेता है, तो मुम्किन है कि अपने किशी दुश्मन को मारने के लिए ही ऐसा करेगा, दोस्तों आप कितने एक्साइटेड है, पुश्पा 2 के लिए हमें कमेंड बॉक्स में अपनी राज जरूर बताएं, और देखते रही है हमारा चानल, पॉलिग्राज स्टू अपरोल पुश्पा का कि सिंगम 3 रिलीस होने वाली है, पुश्पा 2 के मेकर्ज ने रिलीस देट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीस किया, इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज पहनी हुई है, उनका चेहरा नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है, ज पुश्पा 2 के इस पुश्पा 2 को देखकर लग रहा है कि मेकर्ज ने पुश्पा राज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है, शायद उस कैरेक्टर को थोड़ा फिमिन इन टच दिया गया है, या कुछ और एंगल भी हो सकता है, पहले तैयारी थी कि पुश पुश्पा 2 को 2022 में रिलीस किया जाएगा, क्योंकि फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले ही हो चुकी थी, तब ही KGF 2 रिलीस हुई, उसके बाद मेकर्ज ने पुश्पा 2 को दोबारा से शूट किया, शायद पुश्पा 2 के कुछ हिस्से KGF 2 से मिलते जुलते थे आला कि बाद में फिल्म के डारेक्टर ने कहा कि KGF 2 की वज़ा से उन्होंने अपनी पिक्चर रिशूट नहीं की है, वो चाते थे कि दर्शवों को पुवी तरह से संतुष्ट किया जाए, इसलिए उन्होंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया, बताया जा रहा है कि पुष्पा 2 के आदितर हिस्सों की शूटिंग हो चुगी है, मगर काम अभी पूरा नहीं हुआ है, मेकर्स किसी किस्म की जल्दबाजी नहीं करना चाते, इसलिए उन्होंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकाइदा एक साल का समय लिया है, वो अपनी पिक्चर 15 अगस्त 2024 को रिलीस करेंगे, 15 अगस्त को गुरुबार पढ़ रहा है, ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडड वीकेंड मिल जाएगा, दिक्कत यह है कि इसी तारीक के लिए रोहिद छटी की सिंगम 3 भी स्केडियूल्ट है, रोहिद बता चुके है कि ये उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है, इस बड़े बजट और भहमकर स्केल पर बनाया जा रहा है, प्लस उन्होंने अपनी पिक्चर में तकरीबन आधी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को कास्ट कर लिया है, सिंगम 3 में अर्जे देवगन के साथ अक्ष का मंदाना पहाद फासिल तो होंगे ही, उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे, पुष्पा दराइस के लिए अल्लू अर्जुन को बेस्ट अक्टर का नैशनल अवार्ड मिला है, वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू एक्टर हैं, एर पुष्पा 2 को रंगस थलम फेम सुकुमार डाइरेक्ट कर रहे हैं, आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे, पुष्पा 2 या सिंग्नम 3 हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहे हमारे चैनल पॉलिग्राद स्टुडियोज अबराने की कोई ज़रूरत ने, मेरे बेठे की एंट्री मतलब एंड बादमाशो को डिसेंट रहे हैं, बुष्पोस हमाज साचिया मेरे बात करने का वक्त नहीं है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूँगा पुष्पा नाम सुनके फ्लावर संजिये क्या फ्लावर में ही फायर है में पुष्पा दा-रूल से अलू अर्जुन का अलग और डबल रोमांचित करने वाला कियोदार देखने को मिलेगा पुष्पा दा- Aíились दर्शको को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा पहले पार्ट में पुश्पा ने शिखावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा ना उसकी इज़त करेगा वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा जिसमें देखने को मिलेगा कि गाउं वालों का भला करने वाला पुश्पा को पुलिस के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाउं पुलिस प्रशासन के खिलाफ खड़ा हो जाएगा पुश्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुश्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोड़ी जमेगी दूसरे पार्ट में श्रीवली एक बच्चे की मा बनेगी इतना ही नहीं पुश्पा अपने दम पर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मूँवें पहुच गया था पूरी फूर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूवी में शीनू की पतनी दक्षाइनी ओर्फ अंसुया भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्शन ड्रामा फिल्म पुषबा दराई साल 2021 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी इस फिल्म ने भारतिय बॉक्स आफिस पर 300 करोड रुपे से ज़्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उँ अंटवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चाट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीक्वल की भी बात आती है तो फैन्स इससे काफी उमीद रखते हैं बीएसपी पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीत कार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तैयार कर लिये हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए ने कहा हर कोई पुषपा 2 फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सूकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधभुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत मेहनत और लगन से काम करें हैं डीएसपी ने पुषपा के समान्था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उउँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा हम पुषपा 2 में उउँ अंटवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं लेगन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर्प्राइस पर काम चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुषपा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी कलियारिन पुषपा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिजनिस कर लिया है पुषपा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स ऑफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुषपा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा है पुषपा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोल्ड माइन्स टेलि फिल्म के डारेक्टर मनिश सा का हात जिनोंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर घंदी में रिलीज किया साॉथ की इस फिल्म को हंदी बेल्ट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुषपा 2 के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश राह ने एक इंटर्व्यू में पुस्पा 2 की रिलीज डेट से लेकर सूटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दी दिये गे इंटर्व्यू में मनीश राह ने कहा कि पुस्पा दा राईज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ओफिस पर तेज रफ़तार पकड़ी और आज ये फिल्म 100 करोन का आकराच छुने में कामयाब हुई मनिश सा ने पुसपा 2 की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साब कर दिया कि पुसपा 2 इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा उन्हें बताया कि पुस्पा 2 की शूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी। पुस्पा के पहले भाग की शूटिंग 210 दिन तक चलीगी। साल 2030 तक पुस्पा 2 रिलीज हो। क्या प्रभास की बाहु वली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुस्पा 2 तोड़ पाएगी। इस पर मरिश्पा ने कहा कि बाहु वली के पहले पाट ने 120 करोण की कमाई और पुस्पा ने और पुस्पा ने साथे 300 करोण रुपे कमाएं। दोनों के बीच का जो अंतर है वो खत्म हो चुका है और पुस्पा और पुस्पा बाहु बली से आगे जा चुकी। अब ये देखना है कि आप पुस्पा 2 वाहु बली 2 का रिकार्ड तोर देगी। लोगों का तो ये मानना है कि जो पुस्पा 2 रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोण नहीं भलकी 1000 करोण तक का बिजनिस कर सकते। दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप पुस्पा 2 1000 करोणी फिल्म बनेगी। को टक कर देगी। वो भी करारी वाली आपको बता दे ये अक्टर है बुची बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लायू लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भीया था। दिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग शल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को इदेख कर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुश्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का किरदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुश्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुश्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जी अप की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहल का मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बूची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है कि क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है अगर बाबू ने पुश्पा की सीथी तुला के जीएफ से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जीएफ कभी अलगी स्वेक या उसका दूसरा पाट आने वाला है और लोग जो है वो बेसबरी से इंदधार कर रहे हैं अगर मोस्ट होती है तो यह देखना दिल्चस्थ होगा कि क्या यह को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो और एक ट्रेलर रिलीस कर दिया के जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको कितना वेट है पुश्पा का और क्या लगता है अगर पुश्पा और की रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियंस खफा क्यों रश्मी का मंदाना की कही एक बात में उन्हें नेटिजन्स का निशाने पर खड़ा कर दिया गया है मैं प्रेंक आग सभी का स्वागत करती हूं बाली ग्रेट स्टूडियोस में पुश्पा इंडिया की अपकमिंग पैन इंडिया बजट फिल्म एक्शन थ्रीलर फिल्म है जिसके लिए ओडियंस पेहद ही एक्साइटिड है एक तो बाहु बली और केजीएफ के बाद फिर उन्हें साउथ इंडिस् जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है लेकिन क्या आपको पता है कि मंदाना की इस दल्ती के बारे में जो शायद इस पूरी फिल्म के लिए खत्रा बन सकती है तो क्या है वो दरसल कुछ साल पहले जब रश्मीका के करियर उडान के लिए प करना शुरू कर दिया उनके इसके नाम से पूरे मीरिया को हिला कर रख दिया आखिर में हार कर खुद रश्मीका ने येश के फैंस को एड्रेस करते हुए लेक्टर लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि वो किसी के डिस्रेस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी उन्होंने अपने फ को नहीं चाहते कि कोई भी रश्मीका को उनके नाम पर हैरेस करें ये सब कहा केजिय स्टार येश ने आप सोच रहे होंगे कि ये बात तो पुरानी हो गई है लेकिन अब जब रश्मीका और येश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी खबर यूँ ही सर्फीस पर आती रहती है ऐसे में कई अतीत में रश्मीका के मूं से निकली ये एक बात उनके आज पर असर ना डाल दे वैसे भी आज कल पुराने ट्वीट्स और कमेंट्स का करियर पर असर पढ़ने का ट्रेंट चल रहा है खेर आप हमें कमेंस सेक्शन में बता कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे ये अक्टर है बुची बाबू इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिर्म उपें से लाइन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी था वहीं मीरिया से बात करते हुए बुची बाबू ने कहा कि उन्होंने य पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिर्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिर्म के मेकर्स पुष्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूड़ा कर लेंगे मेकर्स पुष्पा भी इसी सार रुलीस होना है फिर्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहल का मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बाबु की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कैव ऐसा होता है कि नी क्योंकि KGF के अलगी स्वया कि उसका दूसरा पार्ट आने वाला है और लोग जो है वो बेसबरी से इंदजार कर रहे हैं अगर मोस्ट अवेटेज फिल्म बोला जाए तो KGF है तो ऐसे में अगर पुच्पा रिलीस होती है तो यह देखना दिल्चस्प होगा कि क्या यह को टकर दे लगता है आपको कितना वेट है पुच्पा का और क्या लगता है अगर पुच्पा और KGF के भड़न्थ होगी तो कौन आगे निकलेगा क्या एक जूट पड़ जाएगा पुच्पा के पिछे हो रही लाग महनत पर भारी तो हाई गाइस में हुश्ट्रिया रोरा आपकी आज की होस्ट आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पॉलीकाट्स वीडियोज में तो चलिए बिना जादा वक्त गवाए शुरू करते हैं आज की वीडियो अब वो दिन चले गए जब फिल्मों की पपुलारिटी को केवल उनकी इंडास्ट्रीज में नापा कर रखी है इन ही मोस्ट आंटिसिपेटड फिल्मों में से एक है साउट सूपर स्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग एक्शन त्रिलर फिल्म उश्पा जिसके बारे में हर नई खबर फैंस के लिए फिदेंग की एकसाइटमेंट को चार गुना बढ़हा देती है लेकिन क को हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले तो इस कॉंट्रोवर्शिल कहानी की शिरुवात होती है एक ट्वीट और एक अनाउंस्मेंट से वैसे तो अलु अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखत घोशना थी लेकिन शायद ख इसी काम में बुजी थे यह वाकई उनके लिए एक हार्ट वार्मिंग सप्राइज था जो कि कुछी समय में अलु के फैंस के लिए इतना बड़ा शौक बन गया एक्चली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनाउंस्मेंट की जिसमें पुश्पा वेनु स्री में होना तो खुशी की बात है लेकिन इस अनाउंस्मेंट ने अक्टर को मुसीबत में डाल दिया पहला कारण तो ये कि अक्टर्स अक्सर अपनी फिल्मों की अनाउंस्मेंट यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्दी शुरू होने वाला हो या हो चुका हो प्लास इस लिस्ट में एर मुरूगा डॉस की फिल्म भी शामिल है जिसे अलू ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था जिसके बाद इसके लिए राम उथी ने इनी को अप्रोच किया गया था अब पूरा सिने वर्ल्ड और मीडिया इस अनाउंस्मेंट के पीछे के मकसद को जानन चाहता है कि क्या ये प्रेड्यूसर्स को आक्टर की अवेलेबिलिटी के बारे में बताने के लिए एक स्टन्ट था या फिर बाकी आक्टर्स को कॉम्पिटिशन देने के लिए जिनकी अपकमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है अब डर तो यही है कि कहीं इस ना असर ना पड़े और लोग उन्हें लाइम लाइट और दिखावे के लिए डेस्परेट ना समझे तो चलिए आप हमें जल्दी से कमेंट करके बताईए कि आपको क्या लगता है क्या ये अनॉंस्मेंट सिर्फ एक एक साथ और सपोर्टिंग फ्रेंड की मिस्टेक थी या एक प्रॉपर्ली स्ट्राटेजाइजड एजेंडा अपनी राएं हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना पिल्कुल ना भूलें और फिल्मी दुनिया से जुड पुषपा उतर रही है अपना कहर जमाने पुषपा डार्टर सुकुमाद वारा नेदेशित मूवी है जिसको एक पान इंडिया रिलीज मिलने वाली है और खास बात यह है कि इस मूवी की लीड रोल में हमको अलु अर्जुन नजर आने वाले हैं वैसे तो अलु अर्जु य को चेंज करने वी कि अपनी पन्रीली तैयार हैं लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है कि साउंट क्या प्रभाण को टकर देंगे बादर से लिए है कि अलो अर्जु प्रभास के पराबर आना के लिए प्रभास के ऊपर चारना पड़ेगा आप काफीं Profuse ओ गए होंगे लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगी आपकी confusion दूर होती जाएगी इसले वीडियो को पूरा जरूर देखें तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको अपने चानल Bollygard Studios में मैं हूँ आपकी दोस्त मिनाक्षी और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलू अर्जुन की अपकमें पानेगे रिलीज वाली मूवी पुष्पा के बारे में तो दोस्तों जैसा की आप जानते ही हैं कि पुष्पा रेट सांडल वूट की स्मगल की कहानी होने वाली है जिसमें अलू अर्जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाइप्रोफेशन होंगे वहीं पर वो एक स्मगलर बाइप्राइवर होंगे और इसी ये मूवी का जादा तरपाट उनको पकड़ने में और उनके छुपने और भागने के लाजवाब तरीकों को दिखाने में ही निकल जाएगा अब खास बात ये है कि बॉक्स ओफिस पर बाकी कॉंपेटिशन और क्रिटिसिजम के साथ साथ उनको एक बहुत बड़ी टकल मिलने वाली है प्रभास की मूवी सलाज से तो दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं पुश्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन प्रिटिसिजम या बॉक्स ओपिस पर आई और कोई मूवी नहीं बिल्की प्रभास की सलाज से होने वाला है इन दोनों फिल्मों के बीच में काफी ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमन हैं पहली बात तो यह की दोनों के दोनों साउट के बहुत फेमस आक्टर्स हैं और बॉलिवर्ट में अपना नाम जमाने की फोश्रिश में हैं वहीं दूसरी तरफ यह बात भी सामने आती है कि दोनों की मूवी साउट इंदास्ट्री से बिलॉग करती है लेकि सिम्मिलारिटी इसकी लंबे लिस यहीं खतम नहीं होती दरसल दोनों मूवी की शूटिंग तिलांगना में हुई है और तिलांगना के एक ऐसे जगह पर जहां पर उसको कोल माइन कहा जाता है अब पहली बात तो यह है कि हम जानते हैं कि पुश्मा एक स्पगलर से जुड़ी कहानी है लेकिन क्योंकि शूटिंग फिल्म की कोल सीटी जैसी जगह पर हो रही है तो हम लोग यह गैस लगा रहे हैं कि शायद सलार में भी हमको कुछ ना कुछ स्मगलिंग से रिलेटेट ज़रूर मिल जाए अब अगर वहीं बात करें सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अभी ऐसी है जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोशिश कर रही है तो दोस्तो अब ऐसा नज़र आता है कि फाइनली फिल्म के मेकर्स मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थियोरी और वाली ओपिनियन से निकल कर रियाल्टी को हिट कर रहे हैं और अब जग ऐसी मुवीज बना रहे हैं जिनमें अक्चली मरना मारना जायस लगेगा हाला कि सबसे बड़ी बात यह है कि फिल्म की रिलीज कैसे रहेगी और बॉक्स ओफिस पर वो कितनी टकर दे पाती है प्रभास की मुवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से ज़ादा हिट करना पड़ेगा अपने मुवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टानर्ड पे करेंड़ी आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियन्स अब हीरोस को सर्फ हीरो के यारक्टर में नहीं देखना चाहती है उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करेक्टर को एक्स्टोर करने का मौका मिले और सबसे खास बात यही है कि तीनों मूवी में कहीं ना कहीं ये तीनों नेगेटिव करेक्टर होने वाले हैं जिनके एक्स्टोरेशन के उपर ही मूवी गूमने वाली है अब इतनी सारी सिमिलारिटीज और आज पास की रिलीज डेट तो देखना होगा कि किस मूवी को कैसा ओपिनियन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्ट स्मगलर गाताज तो दोस्तो आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें कैसे एक बार फिर पुष्ट पाने लिए के जेव से इंस्पिरेशन क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिग डैर स्टूडियोज में पुष्पा अलुवर्जुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलुवर्जुन फिर एट सैंडल्वुड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलु अर्जुन और रश्मी का मंदाना की जोडी को एक साथ देखने को मिलेगा अलु की दूसरी फिल्मों से बिल्कुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अफ़तार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर्स में टिकेट बिकती है और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिकने का इस बार उन्हें रग्य दवदार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिल्कुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उभरी एकसाइट्मेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइट्मेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसेंटली जुड़े आक्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मिका मंदाना के डाय हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस न्यू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफीशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ओफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रीउस किया गया है जैसा कि वीडियो में बताया गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशान्त निलवाली गर्ती नहीं करना चाहते जिनकी ब्लॉक बस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिडेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियंस को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़रा रहे है ऐसा हम नहीं कह रहे बल्कि ये इस न्यूस से इंप्रेस्ट फैंस का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अरजुन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी एक्टिंग कर सकते हैं अलू अरजुन के फैन्स वाकई लगी है कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेक्ट में बताए कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटन है और अगर आपको ही है पुष्पा और केजियर के बीच जब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलु अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर रही इस फिल्म में नैशन क्रेश रश्मे का मंदाना को एक लीडिंग लेडी का कास्ट किया गया इस फिल्म को लेकर ओडियंस में जितना क्रेश है उतना ही तनाव ही है तनाव इसका कि केजियर सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई common points को always दर्शकों के सामने रखे जा चुके हैं लेकिन एक बार फिर क्यों इन दोनों के तकरार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी वीडियो को पूरा जरूर देखिए को हमने अपने पिछले ही वीडियो में आपको पुश्वा से जुड़ी एक एहम ख़बर दी थी कि इस फिल्म के लिए music compose करने की जिफ्दारी very popular and successful music composer डेवी शंकर प्रसाद के कंदों पर डाली जाती है जिनों ने इसका पहला गाना तयाती किया था जो खबरों के अनुसाल सुकुमार और अलू अर्डियों के लिए पस्न आया था और गाना जुलाई के फर्स वीक में धी दर्श्वों के लिए रिलीस किया जाएगा लेकिन मुसीबत ये है कि गाने से फिर एक बार KJF फैन्स और पुश्पा फैन्स आमने सामने खरे नजर आ रही है जैसा कि आप सब लोग जाते हैं कि KJF के सक्सेस के पीछे music composer अभी पसरूर का special contribution था जिनकी composition audience को इतने पसंद आए कि हर पांच मिनिट में एक आदमी का ringtone में कोई न कोई KJF का सौंग हमें सुनने को मिल ही जागा था अब इस announcement में कारण लोग इसे DSP वर्स पसरूर की तक्रार के तौर पर देख रहे हैं और चानता चाहते हैं कि दोनों में बहतर है जिहां आप सोच रहे होंगी कि गाने से सभी फिल्मों में होते हैं इसमें KJF एनेक्शन क्या है लेकिन आपको बता दे कि गाना DSP ने लिखा है वह specially फिल्म में अर्लू अर्चुन की character को experience करेगा जी और वो थी एक पार पार तरीके से और अगर आपको याद हो तो KJF में भी सलाम रॉकी भाई नाम से एक गाना रखा गया था जिससे और पसंदी किया था और आज भी कई बार किसी ने किसी swag वाले वीडियो से में हो गाना सुनने को मिल ही जाता है इसी कारण से जानने के लिए बहुत इक्साइट है कि पुष्पा का ये गाना केजी है कि गाने को टक्तर दे पाएगा या नहीं आपको इस बारे में क्या लगता है और दोनों फिल्मों से आप किसको वेड देना चाहें कि पताए हमें कमेंट्स ने अलु अर्जुन और रश्मिका मंदा पुष्पा ने अनाउंस्मेंट के बाद से ही सबकी नजरे अपनी और कर रखी है इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैंस का बेता हाशा प्यार मिला जिसमें अलु अर्जुन के रग्ड लुक को तो खास तोर पर काफी एप्रीसियेशन्स मिली फिल्म एक आक्शन त्रिल में हैं अब क्या निया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना पिल्कुल ना भूले तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि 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 की से भी इंडीयन फिल्म की सकसेस में फिल्म' के गानों का खास हात होता है और खास कर अगर आपकी फिल्ममें डांसिंग सूपर स्टार अलू अर्जुन हो जिसका एक स्ट्ईप भी सेंसेशन बन जाता है तब तो फिल्म के गानों पर ध्यान देना उतना धिए जरूरी होत फिल्म में अलु अर्जुन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सुकुमार और अलु काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं ये सौंग जुलाए के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बता दे कि देवी शंक का प्रसाद इससे पहले भी अनंदम, कालु सुकुवालनी, मन मधुदू, वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉमपोजिशन्स इंडास्टरी को दे जिसमें से आरया तो अलु अर्जुन की ही फिल्म है, इस तरह इन दोनों की कॉलाबॉरेशन तो ओल्रेडी हिट रही है, देवी सर को इंडास्टरी के वन आफ ती मोस्ट सक्सेस्फुल म्यूजिक डिरेक्टर्स में गिना जाता है, और शायद यही कारण है कि सुकुमार न कंदों की जरूरत ही ना पड़े और सिर्फ म्यूजिक ही प्योर इमोशन पयान कर डाले और देवी शंक प्रसाद ऐसी कबिल्यत रखने वाले कुछ गिने चुने कंपोसर्स में से एक है, यू तो देवी शंक प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंबिनेशन समेदारी और भी जादा बड़ी और इंपोर्टेंट हो गई है, अब वो इसे कैसे निभाते हैं, ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा, तो खेर अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो, तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल करें, आज की स्क्रेप राइटर है उपासना पांडे, बहुत बहुत शुन की फिल्म पुष्पा ने मानो हर और तहल का मचा दिया है, खासकर फिल्म के टीजर और पोस्टर में दिखे अलु अर्जुन के इस नए अफतार के बाद, अलु अर्जुन के इस नए रफ लुप ने मानो लड़कियों को घायल कर दिया, और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में, तो उनके लिए तो स्टांडर्ड ही रेस कर दिये हैं, वैसे भी अलु का नाम भारत के सबसे हांसम आदियों में लिया जाता है, और उसकी उपर से उनका ये रफ लुक तो ना जान वा यार, रनवीर कपूर तो पूरे संजेदत लग रहे हैं, यार रनवीर सिंग ने कापल पाजी का क्या लुक लिया है, हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वो अमितार पच्चन ही थे, लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई मेहनत को रगनाईस करना हम अक्सर भूल लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि ये बॉलीगाट स्टूडियोस की नगरी है, यहां किसी की भी मेहनत अनकही नहीं जाती, और इसलिए आज हम इस राद से परदा उठाएंगे कि आखिर अलु अरजुन के इस ट्रेंडिंग लुक के पीछे किसका हाथ है, दरसल सोश पादमावत में खिलजी के लुक से खौफ महसूस किया था, या फिर हैदर में शाहिद के लुक पर तालियां बजाई थी, या फिर बाजी राव मस्तानी, पादमावत जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने के लिए मेक अप टूटोरियल सर्च किये थे, या फिर सौन रिशी और अमिताप सर का लुक देखकर आप भूली गए थे कि लोग असल में दिखते कैसे हैं, या फिर गंगुबाई काठ्यवादी में आल्या की लुक को देखकर हैरान रहे गए थे, तो आपको बता दें कि आप अंजाने में प्रिती शील के ही टालेंट को सहार रहे थ तो ये सारे के सारे आइकोनिक पिक्चिर्स और उनके ये आइकोनिक लोग उनी की देन हैं, इतना ही नहीं, मॉम, हाकरे, शिवाए, हवाईजादा, हाउसकुल 3, बाला, पंगा, अंदादुन, छिचोरे, मुल्क, पती-पत्नी और वो यसी कई ऐसी फिल्में हैं, जिनके ए आई हो तो वीडियो को जरूर करेगा लाइक और शेयर और कर दीजी करने वाले हैं, बॉलिवुड में डेब्यू, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चानल, बॉलिवाट स्टूडियो के एक फ्रेश नए वीडियो में, मैं हूँ आपकी होस्ट काफी ज्यादा चर्चा में घिरे हुए हैं, अलु अरचन का न्यू रॉ लुक भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है, वहीं मुवी की स्टोरी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मारकेट में खड़े हो चुके हैं, जहां मुवी को सेकंड पार्ट में रूलीज कर फर्स्ट मुवी पार्ट के ट्रेलर में काफी ज्यादा आक्शन और तबातोर फाइटिंग सीकुएंस दिखाये गए हैं, इस मुवी में अलु अरचन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है, अब सवाल ये खड़ा होता है कि लॉरी ड्राइवर ज्यादा आक्शन सीन्स क्यों कर रहे हैं, ये बात भी काफी ज्यादा सुर्खियों में हैं, वहीं इस फिल्म की ग्लामिरस आक्ट्रिस रशने का मंदाना एक फॉरिस्ट ऑफिसर के रोल में नजर आएंगी और साथी साथ अलु अरजुन की लवर का रोल भी निभाएंगी, इस फिल्म की सही तरीके से अपनी डायलोग डिलिवरी कर पाए, पुष्पा राज एक साथ तमिल, मल्यालम, कंड़ और हिंदी लैंग्वज में रुलीज होगी, रश्मिका मंदाना ने हाली में अपने एक इंस्टर्राम लाइव सेशन में पुष्पा राज मुवी को लेकर अपने एक् हाइटेड भी हैं, उन्होंने मुवी की शूटिंग को लेकर बताया कि कोरोना पैंडमी के बीच में भी काफी सारी सामधानिया बरतते हुए टीम मुवी की शूटिंग कर रहे हैं, साथ ही साथ अलु अर्जुन के साथ काम करने में उन्हें काफी ज्यादा अच्छा भी गया है, मुवी की शूटिंग के दौरान जब फैंस को अलु अर्जुन के वहां होने की खबर मिली तो उनसे मिलने के लिए उनकी सेट के बाहर काफी ज्यादा भारी मात्रा में भीड एकटा हो गई, सभी इसने अलु अर्जुन का बड़े प्यार से मिले और इंटराक्ट भी किया, सकेंड वेफ के चलते, पुष्पराज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है, अभी भी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकी है, बीच में 28 एप्रिल को अलु अर्जुन ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट प तो न्यूज रिपोर्ट के नुसार रिलीज डेट पोस्टपोन भी हो सकती है, और दूसरी रिलीज डेट दशैरा फेस्टिवल या फिर 17 डिसेंबर के आज पास रखी जा सकती है, तो वहीं पुष्पाराज का पोस्टोर और टीजर अलु अर्जुन के बिर्थडे के दिन जुलीज किया गया था, लॉंच पर अलु ने अपने सभी रिजन के फैंस से उन्हें देर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए उनका शुक्रिया अधा भी किया, उन्होंने अपने नौत हिंदी और अधर रिजन के फैंस के लिए अपना ग्राटिटीउड इंगलिश ल नौदिन साइट में उनकी फैंन फालोइंग भी बढ़ती जा रही है, हिंदी ओडियंस के बीच इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलने के बाद, अलु अर्जन की बॉलेवुड में डेब्यू को लेकर बात चल रही है, अलु अर्जन ने अपने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि वो अपना बॉलेवुड डेब्यू जरूर करेंगे, उनका कहना था कि बॉलेवुड हिंदी इंडस्ट्री काफी मैसिव है और उससे काफी ज्यादा अजमायर भी किया जाता है, जिस तरह से हिंदी इंडस्ट्री के आक्टर्स साउट फिल्म्स में डेब्यू अलु अर्जुन हिंदी फिल्म्स को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं, जहां बाकी तेलवु आक्टर्स अपने रीजनल इंडस्ट्री में ही रहना पसंद करते हैं, ऐसे में अलु अर्जुन हिंदी फिल्म्स में काम करने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटन है, उनका क का बॉलिवुड में अजनीव कमर आने के लिए फिलाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल्द ही वो बॉलिवुड मूवी में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पड़ी हैं मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई अलू अर्जुन को पहले अर्जुन रे वी पुष्थास बात बताएं तो दोस्तो शद्दा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा पहतरीन और एकसाइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फेल्म और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में जबहाद की ही बात कर लें तो उनकी फैंस करीब दो साल से इस पिक्टर का इंज़दार कर रहे हैं जब से इस सिन का पहला कोस्ति रिलीज किया गया था आने वाले दिनों में कुष्पा का च्रीडर भी रिलीज होने वाला है दोस्तों मैं आगको बता दू इस दिल में अलु अलु अर्जुन नगुराने वाले हैं और अलु अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ ऐसा है कि हर फिल्में लगातार चल्चा में बनी रहती है अगर कुष्पा सक्सेस्पूल होती है तो उसका कुछ क्रेडिट अलु अर्जुन के मैस्स पॉपुलारिटी को भी जाएगा अलु अर्जुन ने जादगर काम साउथ इंडस्ट्री में ही क्या है अभी तक वो बॉल्वूर की पीसी फिल्म में अपना डेब्यूट करते हुए नहीं लिए है तो हम उमीद करते हैं आने वाले जुनों में मुझ जल्दी बॉल्वूर की किसी करें में भी कार्ण करेंग अर्विटाइजमेंट्स भी मिलने विए इसके बाद अलु अर्जुन को उनकी पहले फिल्म में ली जिसमें उने लीड के डार नभाया था और वो धी गंगोद्री पिक्चर लोगों को काफी पसंद आई और इस फिल्म में अच्छा खाता बिसम्स भी किया था लेकिन उनकी अच्छा को राखना हुई थी इतना ही नहीं आर्या प्रिक्चर के बाद अलु अर्जुन को कई अवर्ड से नवाजा गया था जिसमें पिल्सपेर अवर्ड शामिल है अब बात करते हैं कि आखिर अलु अर्जुन को साउथ का स्टाइलिश सूबस्टार क्यों कहा ज तोस्तों, हम सभी जानते हैं आने वाले तहरों में अल्ल्य वर्जुन की फिल्म पुश्पा रिलीज होने वाली है इस फिल्म के लिए उनके तमाम पंस कापी हीतिति हैं लेकिन बात भी उनके जुन्दिकी में काफी बदलावा जाता है आप कुश्पा की भी कितने एक्साइड़ेड हैं हमें कमेंट इच्छे में जरूर बताइए अलु अर्जुन की मोस्ट अवेटेड अपकमिंग मुवी पुश्पाराग जिसे सुकुमार ने जरेक्ट किया है चल ये थीटर्स में अपना कमाल दिखाने वाली है बावजूद इसकी ओडियन्स अपनी एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं कर पा रही है इस मुवी से रिलेटेड बार-बार कोई न कोई अफवा हर बार मार्कित में नजर आ दी है जिस वज़े से फैन्स की एक नई फैन्स फियोरी बननी शुरू हो जाती है इस मुवी के लिए जहां टॉली वोड के हाइस पेड एक्टर्स में से एक अलू अर्जिन को कास्ट किया गया है तो वहीं इस मुवी के बाकी की कास अन क्रू भी फिल्म इंडस्ट्री के टॉप मैंबर से चुरी हुई है फिल्म प्रोड्यूसर ने अपने लीटेस इंप्यूव्यू में ये बात कन्फर्म करी है कि फिल्म को दो हिस्सों में रिलीस करा जाएगा ऐसा करने के एक बड़ी वज़े ये है कि फिल्म की स्चोरी में बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा और इस पैन को एक मूवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुम्किन नहीं है इसलिए हीरो और डारेक्टर ने साथ मिल्कुर ये डिसाइर किया है कि फुष्पा को दो पार्ट में रिलीस किया जाएगा क्या आपको भी ये कुछ सुना सुना सा नहीं लग रहा है ना ऐसा नहीं लगता कि पहले भी एक मूवी में ऐसा हो चुका है जी हाँ बिलकुल सही सोचा आपने मेगा ब्लोगबस्टर बाहु बली मूवी में भी यही हुआ था फर्स पार्ट में भी बहुत बड़ा स्पैंक होने की वजह से फिल्म को दो पार्ट में रिलीस किया गया फिल्म के आखिर में फिल्म की बेक स्टोरी लाना और पूरी मोवी को रिवर्स में ले जाना ऐसा कॉंसेट पहली बार ही किसी मूवी के जरीय दिखाया गया है कहा जाता है कि गाना है तो मूवी सुपर ही और जहां इस गाने की पूरी प्रेडक्शन, टॉप म्यूजिक, डिरेक्टर, फ्रेडूसर और ओस्कर बेनी स्टार के पास हो ऐसे में देखना दिल्चस्ट होगा कि आखिर कितनी बड़ी सक्सिस इस मूवी को मिल पाती है लेकिन जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि ये मूवी एक पैन इंडिया मूवी होने वाली है तो सोचने की बात है कि जहां साउट सॉंग्स में इतने बड़े स्टार को हायर किया जा रहा है ऐसे में क्या इस सोंग का हिंदी में भी कोई डब बर्जन या न्यू हिंदी सोंग भी लॉंच किया जाएगा अगर ऐसा होता है तो इसे मूवी का हिंदी ओडियंस के साथ काफी गहरा कनेक्शन बन जाएगा अब ऐसा करने की एक वज़े ये हो सकती है कि अलू अर्जुन वैसे ही अपने हैंसम और डैशिंग लुक के लिए काफी पॉपुलर है और उनके हैंसम होट लुक और परस्नालिटी एक आम बात हो गई है ऐसे में उनके पोस्टर में वही सेम लुक दिखा कर ओडियंस के बीच इतना क्रेश पैदा नहीं होता जितना क्रेश पैदा नहीं होता सिर्क के रिलीस पहले ही इतनी बड़ी काम्याभी मिलना साओं इंड़्स्ट्री के लिए एक आम बात होती ही जा रही जिया रही है मुवी के ट्वेलर में कोई डाइड़ाब नहीं है सिर्फ अलु अर्जुन के अक्शन पीन, लुक और फाइडिंग सीक्वेंस में पाफी तहरका मचा दिया इस उसी कोव मेरे रही फोरेस्ट्री शूट किया गया है जहां हाइफ पुलिस कोष्ट और कम्प्लीट सेक्यॉर्टी ने इस तर्थी पर काम किया गया था क्या आप जानते ही कि इंटर्नाशनल प्रिव और साओं के अक्शन सेंस काफी जादा पतनाते और साविक साथ शायद से इंटर्नाशनल ओडियंस को भी लुखाने के लिए तुष्पा राज की कामरा हैंनलिंग के लिए चूस किया गया है पॉलिश क्यामान मीरस्लॉफ फूबर प्रेजेंट को जिराद होसके मीरस्लॉफ पुखा है पुलनी चूस कि मीरस्लॉफ रम किया बैखर होसं को थे अधेा ichmood पूलनी तो प्लन्च कोमाने देनाथ उसके लिए आपकमिन पुष्वाराज के लिए निम्प फायर किया विरुस्वार भी फिल्म में हिस्सा बनने का यह मौका पाकर खुश नजर आ दिए और फैंस भी यह खबर सुनने के पास काफी जादा खुश करें लेकिन यह खुशी के पल जादा समय तक नहीं थेर पाई जी हाँ, सूतरों के मुताबिक खबरों के अनुसार पुरुनों पैंडमिक की वज़ते वो वापिस जा रही हैं और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही हैं बता दे कि Anu Arjun Miroslaw के साथ काम करने के लिए काफी रहादा एक्साइट है और यह एक्साइट है मेरोसlaw के एफर्ट्स में भी दिख रही है तो ट्रेलर लॉंच के दोरान Miroslaw ने फिल्म की काफी तादीश की थी थी और फिल्म के हर इविंट का चाहे वो फिल्म शुरू करने के लिए इससे लिए सबी रेस्ट्रिक्शन और गाइलाइस को फॉलो करते हुए उनको एक एक ट्रावल जोन में रखा हुआ है यह एक्सेट फिल्म पर गहरा अच्छर डाल सकते हैं कि फिल्म के टीजर से ही फिल्म का गहराई और फिल्ट का काफी परत चलता है अब क्या न को फिल्म पॉल्ष इसने माड़क रावन अपना कहाँ दिखाच पिल्म्स में जिया दूस्तर इससे पहले ये खूशिश फुष्पा राज के लिए थी फूई थी लेकि फिल्म नहीं हो पाई अब क्या नया का आपका बॉलीग्राफ स्टूडियोज में अल्डू अर्चन क कि अपकरें फिल्म पुष्पा ने अपनी अनाउच्वें के बात से भी मीडिया में संसमी मचा रखी है कभी फिल्म की हिरोई तो कभी फिल्म का विल्म की दो पार्ट्स तो कभी फिल्म का गाना फिल्म आए दिन किसी ना किसी कारण से हेड्लाइन से रहती ही है इंसारी तो हम आपको अपनी पिछली वीडियोस में देखी चुके हैं लेकिन आज हम वो बेसिक इंफोमेशन शेयर करेंगे जिसका जवाब तो सब चाहनना चाहते हैं लेकिन पता किसी को नहीं है ऐसी कौन सी सीप्रेट खबर जाने करें हमारी वीडियो को एंग तक देखें और अग कि अपना उड़ी को नाम पुष्पा ही क्यों कुछ और क्यों निए क्या इसकी बीछे कोई स्रीक्रेट वजह है इस भारे में कई क्योरी भीजित आप ओड्री कुछ के अपॉड़ी कुछ के एक पर फिल्म में अर्जुन की मां का नाम कुछ्पा हो सकते हैं जितके उपे तो तक तक होगी जब उनने यह कहा कि क्या पता डिरिक्टर सुपर्मार राजश्किर्टा के बड़े फैन इसलिए यह नाम रस दिया गया यू नो कुश्पा आइखरी तियर पर हमने यह गुस्की सिलजार ही लिए एक्चिली इस नाम के पीछे बड़ा ही सिंपल का कारण है जितना डीज में जाकर फैन्स के सोचा उतनी मेहनत मेकर से नहीं की फिल्म में अलु अरुचिन के करेक्टर के नाम खुश्पक नारायन रखा गया है जिने सब प्यार से खुश्पा बुलाते हैं और इसी वज़े से फिल्म के लिए इस टाइटिल को चुना गया आफ्टर और पूरी कहानी इस खिर्दार के एक गिर्फ नुमी दी बता दें कि इसके पहले फिल्म का नाम सेशा चल्लम रखा जाने बाला था पूरी कहानी सेशा चल्लम में प्रॉमेरेंट स्मगलिंग पर बेस है अगर ऐसा होता तो कुश्पा और के जिये एक और सिमिलार्टी हो जाती है क्योंकि के जिये का भी ये नाम इसके रखा गया तो कि पूरी कहानी इस पर बेस थी के जिये पर इसका राज होगा शायद इसी चीज को वोई करने के लिए तूकर मार ने सेशा चल्लम को पुश्पा कर दिया इस पे फिल्म का टाइटल काफी कैसी भी हो गया और और इंक्लूसिटी और सिर्योसिटी लगाने वाला हो गया है ये तो हमारी प्राइजन फांस के लिए बेहत खास हलो नमस्कार आद आप साथ से काफ स्वागत आप सभी काफ बॉलिकराग स्टूरियोस में और मैं हूँ आपके साथ हनुश्कतियागी तो दोस्तो आज बात करेंगे आज की फांस की बहुत ज़ादा फेवरेट और मोस्ट आइलेशन डाशिंग आक्टर अलू अरजन की मोस्ट एंटिसिपेड़ मुवी पुश्पराज के बारे में दोस्तो पुश्पराज का टीजर जब से रिलीज किया गया है और अपने बोधे पर टीजर के सक्सेस्फुल लांच पे जब से अलू अरजन ने अपने नौध इन फैंस और अधर स्टेट फैंस के लिए इंग्लिश में स्पीज देते हुए और हिंदी में उनके लिए कुछ शब्द कहते हुए उन्हें धन्यवाद कहा है और इतने सबोट के लिए उनके शुकर गुजार हुए है तबी से ही दोस्तो नौर्ट साइड में भी अलू अरजन का क्रेस दिन पर दिन बढ़ता जा रह है दोस्तो अलू अरजन के अबकमिंग इस ड्रामा अक्शन फिल्म में सूकुमार और उनके म्यूजिक कंपोजर देवी श्री पर साथ के साथ उनका काफी टाइम बात कॉलाबरेशन हुआ है इससे पहले सूकुमार और अलू ने साथ में दो ब्लॉक बस्टर मुवीज करी जो की ती आर्या और आर्या का सेकंड सीक्वल आर्या टू और ये बास सभी जानते हैं कि स्टाइलिश आक्टर अलू अर्जन को आर्या मुवी ने रातो रात सूपर सिंसेशन बना दिया था दोस्तो पुश्पराज को लेकर हर दीन एक मार्गेट में नई अवा सुनने को म नहीं दूसरा किरदार बिजनसमैन के तोर पर दिखाया जा सकता है अब दोस्तों पुश्पराज के नए और पुराने पोस्टर को देखकर अलू अर्जन के अलग अलग रूप्स पर उनके डबल रोल होने की बात कही थी दोस्तों इस बात पर अभी तक डिरेक्टर सू कु कोई भी क्लारिफिकेशन नहीं दिया है कि आखिर ये बात सच है या जूट अगर इस बात को सही माने तो हो सकता है कि फिल में विलन और आक्टर दोने का रोल अलू अर्जन साथ में नवाते हुए नजर आया अब दोस्तों सोचिए ज़रा जैसे बॉलिवर्ड मुवी डॉ ये लॉरी ड्राइवर अलू अर्जन को बिजनसमैन बना कर माबेज दिया जाया जहां से उनके धंडे को अपरेट किया जाता हो और अब दोस्तों रूमर्ज में कितने सच्चाई है वो तो अब फिल्म मेकर्स क्लियर करेंगे तब ही पता चलेगा वंडर मुवी रिलीज हो कोने का तब तक इनपजार करना पड़ेगा सभी को और दोस्तों इन सभी खबरों से अलू अर्जन के फैंस काफी जादा एक्साइड़ हो रहे हैं आप दोस्तों बात करें कि अखर अलू अर्जन अपने फैंस के लिए कितने खास क्यों है तो इसका जवाब आप जल्थी ख फैन के फिनरल में वो खुद उनके घर गए थे बॉलिवड स्टार्स या आक्टर्स के मुकाबले फैंस के साथ ज्यादा कनेक्टिड रहते हैं और यही वज़ा है कि नौर्थ इंडिया में भी साउथ आक्टर्स के इस नेचर की वज़ा से उनकी लोगबस्टर होने वाली लेकिन COVID-19 के चलते अभी अपनी तयतारिख में रिलीज नहीं हो पाईगी फिल्म का इंतजार करने फैंस को अभी तीन-चार महिने और इंतजार करना है क्योंकि 99% यह फिल्म 17 डिसेंबर 2021 को जरूर रिलीज होगी इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू शुरवात में अलो अर्जुन एक बिजनसमैन के रोल में नजर आएंगे अलो अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हेलो फ्रेंज आप देखरें पॉलिग्रास स्टूडियो अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलो अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें तीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर बोला म बड़े बार बार इन्हें खबरे देनी पड़ती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियंश के लिए स्पेशल ही अलो अर्जुन मेहनत कर रहे हैं क्योंकि दॉर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है यह फर्स टाइम हो रहा है तो अलो अर्जुन ने पूरे जान जोग दी है एक पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी यह बॉलिवुट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलु अर्जुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है कि कपिल शर्मा शो में भी इस विल्म का प्रमोशन हो सकता है तो सोचिए अलु अर्जुन अगर कपिल शर्मा शो में पहुँच गए तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों यह बात व आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगडी है रश्मी का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विल्लन का नाम भी रिवील कर दिया गया है सूरिया जो की अलु अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके है तो वो वि उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अर्जुन उनके तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें की अलु अर्जुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉंटम पैंट साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है और जितनी भी फोटो तब से उनके सामने आ रहे है उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज्यादा एक्सप्रेसिव अलु अर्जुन नजर आ रहे है और फिल्मे भी इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाल अब इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए आ u alloo arjun के अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ऑपनिंग सकतीय है पुश्पा की वर्ड वाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़ट में बनाया जा रहा है पुश्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉली ग्राफ स्टूडियोज मैं हूं सोनी कज़ाल बात करेंगे साउट के स्टाइल स्टार अलू अरजुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोग शेयर किये गए हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो गई थी इस फिर्म को सुकुमार डारेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंगे कड़ी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते है इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीज की जाएगी और पहली बार अलु और जुन्हा में हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक पोड़ें सैंसे देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 6 करोड का अगर हम बोलें अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीज हो रही है उससे 60 करोड यह ऑक्युपाई कर ही लेगी इतना कलेक्षन यह कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो दोस्तों से धाइसो करोड ये फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो बीस करोड का ये ओवर सीज कलेक्शन करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से lifetime collection के हम बात करें तो worldwide ये 500 करोड की कमाई कर सकती है हिंदी तामल तेलगू से ये 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम total lifetime collection की बात करें तो 500 करोड की collection आराम से पुश्पा कर लेगी इसे जादा भी हो सता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और worldwide भी उनकी fan falling बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का collection अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अलू की जितनी भी फिल्में आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डब जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैन फॉलिंग काफी तगड़ी है इसके लावा उनकी अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दरज़र आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है फिल्मों में और आरिया अलू अरजुन के साथ और फिल्मों में भी नज़र आ चुके हैं तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतुजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली हैं रश्मी का दरशकों को क्या इस नए किर्दा से बदल जाई अभी नीतरी की च्छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलो अरजुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉल लेकिन जल्द ही अभी ग्लामर डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या आप तयार हैं उन्हें एक ऐसे रोप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द ही अलो अरजुन की हिरोईं बनने जा रह रहे थे अलो अरजुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलो अरजुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंचीवी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वहीं रश्मिका चाहे इ किवेरूप और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टा फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रश्मिका ऐसे अफ़तार में दिखेंगी हमेशा ग्लामरस अंदाज में देखी गया भिनीतरी अब करनी जा रही है कोफेशनल ट्रेनिंग भी ले रहे हैं वही केजी एफ की शीना यानि श्रीनिदी शिट्टी के बाद अब कंणर ब्यूटी भी चल पड़ी है तमिल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमिल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते ह टिकी हैं सुन्दर और टालेंटेड आट्रिस पर जी हां संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर्य राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बदला वहीं दिपका पादुकोन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजीराव मस्तानी औ शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोई ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुग गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या श्रीशक के साथ हाश्टाग A21 से भी जुड़ गए हैं फिल्म पुषपा डारेक्टर सुकुमार अलुवार्जन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद है जिन्होंने कई तैल्गू भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरान म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास यह है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच की अज गया था अलू अरजुन्स टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को क पुश्मे का भंसाली की हिरोई कहीं फिल्म पुश्पा कीजिए फ्टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब क स्टूडियो को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्नल अलो अर्जन स्टार पुश्पा फिल्म की स्टूरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिनमा अपनी बेहतर इंस फिल्म्स के साथ तेजी से पॉपुलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टूरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्धर बजट हो इस एफर् सेस में तो बॉल्यूर्ट से बड़िया कॉंटेंट परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउच सिनेमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउच स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है इधर उदर ज्यादा ना भटक के स असमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लोडी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने इस मामले में चुपी सद रखी है जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहां क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरह से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो द एक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ऑफिसर है और लीड हीरो अलु अजुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अता-पता नहीं होगा अब अपना हीर पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अर्जुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु का पता लगाते हुए फॉरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉंक्लूशन पर पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सेंडलूट के फॉरस्ट में इसलिए अलूर जुन खुद भी रेर सेंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चलाएगा इसी लूप है घमासा नियुद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बल्कि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देखने हैं बोडिग्राफ हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वह बहुत जादा एक्साइटेड हो गए अपने सूपरस्टार को बड़े परदे पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनम चील सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के लिए औरेडी अवार्ड जीत चुके है और प्रतिशील है दर मॉम एक सो दो नौट आउट ठाकरे शिवाय हवाईजादा हासफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेक अप आटेस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेक आटेस्ट चील के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि आलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अनौस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुल्हारी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुल्हारी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे है और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुने से कैप्शन दिया है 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 पुष्पा ल फिल्म है और इसे डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उन्हें डारेक्ट कर चुके है फिल्म है अलो अर्जुन के अलावा आपको विजह सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे का लाकान नजर आएंगे और अक्टरस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार फिर से जादू विखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वही हर्मन उत्वमन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काउं में नजर आएंगे ये फिल्म लाल यानि की बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विज्रे सेतु पती और अलू और जुद एक दूसरे के आमने सामने होने वाले यानि की खदना के अक्शन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतशार है पुष्पा का पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंदियन तेल्गू लांगवज अक्शन फ्रिलर फिल्म है जो से डारेक्टर अलेखा सूकुमार ने है तुकुमार एक इंदिन फिर्म डारेक्टर, प्रोडूसर, एं स्क्रीम राइटर है जो की प्रीडॉमनें ली ते इतना डारेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या के द्वारा किया था और ये फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो की उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती, बाबू, प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनिला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुमशन का प्रडूस मेट्री मूवी मेकर्स अशोशीयेशन विद मुत्तम शेटी मीडिया के तहत प्रडियूस किया था फिल्म का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कोरिंग के तहत रिलीस किया था फिल्म पुश्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका next project सरी लेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था जिसे डारेक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलु अर्जुन ने project साइंग किया सूकुमार के साथ उनके फिल्म में as a lead actor काम करके सूकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा third collaboration है साथ में सूकुमार ने फिल्म का storyline the red sanders ऐसे describe किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को formally launch किया गया था October 2019 में December 2019 में डारेक्टर सूकुमार ने test shoot perform किया था के आथी rapidly falls पर फिल्म पुष्पा का first schedule केरुला में ही shoot किया गया था फिल्म को COVID-19 pandemic की वज़ा से halt कर दिया गया था फिल्म की shooting दुबारा start करी गए थी 10 November 2020 में विजे सेतु पती बहुत चचचा में थे The Antagonologist प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का part बन गए रश्मिका मंदानल को April 2019 में as a lead actor कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास राज को key role skill करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जिल्म 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से drop कर दिया गया है उनकी sighting date issues की वज़े से कननडा के famous actor धनन जे को pivotal role के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुष्पांग को की shooting फिर से शुरू हुई थी तब सुनील को supporting role के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से like और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रास वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जोलधी लोटिंगे एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाद इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंद कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए सब मैं असाही हो ढूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जी भर सूता और कुछ साहता है तो प्रॉब कर लगता जाँ तो प्रॉब कर दो झाल मारता है तो प्रॉब कर दो प्रॉब कर दों आए क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी पैनल बॉलिग्राश वीडियोज में चलिए शिरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने औरिजिनल भाशा के साथ-साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसेस राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गए इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रिडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रिडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टार प्रभास की पुपिलानिटी की वाज़ा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्में राधे शाम और आधी पूरुष और साथ में नाग इश्विन की फिल्म और सि इंडियन आक्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्रीदेवी जया प्राडा एश्वर्या राय असिन दिपिका पादुकोन तापसी पनू जैसी कोच अभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स काजल अगरवाल त्रिशा कृष्णन जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वह सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथ ही साथ विजे के साथ नाम आता कारियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी कारियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू आफर ह हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहोतरा मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमे अलु अरजुन की एक फिल्म आई अलु अरजुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी क्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन-इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहां जा सकता है कि अलु इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्ची चैक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुनिया में यानि की पूरे देश में चर्चित कर दिया है वहले यह साउस स्टार की फिल्म पैन इंडिया रिलीज नहीं थ है ऐसे में एकर को लेकर खबरों का बाजार लगातारगर्म है अब अलु अजुन के जुड़ी एक और जिल्चस खबर सामने आ रही है जिसे सुनकर उनके फैंस का ट्रेश साथवे आस्पान पर पहुँच जाने वाला है दसल अलु अजुने हाली में केजी अफ डारेक्ट को इस तरह से उन पर प्यार बर्टानी के लिए धन्यवाद भी कहा जिसके बाद वो ऑफिस के अंदर चले गए इसके बाद से खबरों का बाजार गर्म है कि अलु अर्जुन और प्रशानमील की यह मुलेकात किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है इस खब सेज़ पर है क्या इसके बाद प्रस्राम मिल अलु अजिर्शन अग्री पिर्म की सेयारी करेंगे इस जवार का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीजे कमिंग बॉक्स में अपनी राश्य क्या बॉलिवोड म मैं स्वागत करती हूं जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पागी तो दोस्तों मेरा आप सभी से एक सवाल है क्या आप सभी ने कभी साउथ इंडियन फिल्में देखी है वैसे अगर इस सवाल मुझसे पूझा जाए तो मेरा जबाब होता है और मुझे पता है आप सभी जो इस विडियो को देख रहे हैं आदे साओव इंडियन होंगे और आदे होंगे नौर्थ इंडियन वादोर से सवाल कर रही हूँ आप लोगों ने वही साउथ इंडियन फिल्में तो ज़रूर देखी होंगी आप सभी को भाशा समझाती हैं ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा इंजाय करते हैं तो अलू अर्जुन, वहेज बाबू, रजनीकांत ऐसे नाम तो हम सभी ने चाने ही हैं जहां हमने रजनी कांद को मिताब बच्चन के साथ देखा है, बहीं एक तरफ शारुकान के साथ भी देखा है और साथ-साथ एश्वर्य अडाय के साथ उनकी फिल्म रोबोर्ड में तो देखा ही देखा है उस फिल्म को भला किसने मिस्स किया होगा लेकिन जिस तरीके से इन आक्टर्स को साउथ में पूझा जाता है उन्हें वो रिकाग्नीशन उस लेवल कार रिकाग्नीशन बॉलिवूड में नहीं मिल पाता है दोस्तो आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनी कान्थ को पूरे साउथ में इस तरीके से पूदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिक्लेयर कर दी जाती है जी हाँ और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस ज़रा बड़ा है यहाँ पर बॉलिवुड में भी इन फिल्मों को बहुत ज्यादा देखा जाता है तो जब साउथ के मेकर्स ने ये देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो उनोंने सोचा कि क्यो ना इन फिल्मों का हिंदी Dub करकर रिलीस कर दिया जाए तुल ना, इन всё फिल्मों को शिनमा घरों मेには Hindi रिलीस कर दिया जाय एसे में हम साउथ की इन फिल्मों का मजा अपनी चुनी हुई भाशा में अपने पास के नज़़ी की origi सिनमा घरों में में भी देख सकते हैं ? तो इसी बा सब्सक्राइब लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदलना चाहते हैं हागी में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने बॉलिवुड की तारीव की उन्होंने कहा कि उन्हें बॉलिवुड एस्पिरेशनल लगता है और यहां तक कि उरी जैसी फिल्म की तारीव भी उन्होंने कहा कि अगर उनको कभी उरी जैसी फिल्म ओफर की जाए तो वो उस फिल्म को जरूर करना चाहिए यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अर्जुन रेड़ी ऐसी फिल्मों में वो काम नहीं करना चाहते हैं इसलिए वो अब पुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलिवुड में रिलीस कर दी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितने तेजी से अलू एंट्री मारते हैं बॉलिवुड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलिवॡ स्टूडियोस को सब्स्क्राइब करना ना भूलें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदाथे पुष्पा में होने वाली है उर्वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं बॉलिक्रास स्टूडियोस मैं सोनी काजयार पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई ये पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहां उर्वशी रौतेला जो की होड एंट स्टनिंग है बॉलिवड डीवा है और अब उनका एक आइटम सॉंग होने वाला है पुष्पा में बहतरी डांस तो उर्वशी करती ही है साथ ही उनके जो लोक्स है वो वाकर कातिलाना है और आपको बता दे पुष्पा जो फिल्म है उसका हाल ही में शूर शूरू किया था अलू अर्जुन से से भी बहुत सारी तस्वीर लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्होंने टाइट सेक्यॉरिटी कर ल रहे हैं और चेक शॉर्ट नजर आ रही है नाइंटीज का दौर दिख रहा है इस फिल्म में वो जंगल का पूरा शूट है और साथ ही आपको बता दे इसमें सेंडल वो जो लकडी होती है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाई देंगे अलू अर्जुन और इसमें विजय पुषपा एक पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार बड़े परदे पर हमें अपने स्टाइलिश स्टार अलू अर्जुन नजर आएंगे जब हम इन्हें छोटी स्क्रीन पर देखते हैं टीवी पर देखते तो मज़ा आ जाता है लेकिन सोचिए बड़े पर वाले हैं दोस्तों यानि कि फुली एंटर्टेइन्मेंट फिल्म होने वाली है क्योंकि एक्शन तो है ही साथ ही आपको उर्वशी रौतेला का धमाकितार डांस भी इस वर्म में देखने को मिलेगा तो दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलू अर्जुन की फिल्म पुष लगते हैं और इसी तरह के दूसरे बॉलिवड टॉलिवड हॉलिवड रिव्यूस के लिए अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिये का हमारे चैनल कौन है फिल्म पुषपा के विलिवड और क्यों हुए है वो इतने मशूर वहीं कैसी है पुषपा के हिरोईन रश्मी का मंदिना की आने वाले फिल्मे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूँ बॉलिग्राद स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुषपा से जोड़े कुछ नई अपडेट तो इस वीडियो को एन तक जरूर देखें अगर हम आपसे पूछें कि आपकी पसंदिता हिरोईन कौन है या फिर कौन सी आक्रस है जो आपकी करेंट क्रश है तो किस आक्रस का नाम लेंगे आ कहीं यह नाम साउथ की ब्यूटिफॉल और क्यूड आक्रस रश्मिका मंदिना का तो नहीं कंडर सिनेमा की खूबसूरत लोग प्रिया आक्रस रश्मिका मंदिना के फांस को उस वक्त सबसे बड़ा सर्प्राइज मिला जब सर्च इंजिन गूगल ने आक्रस को नाशनल क् चर्च करने पर रश्मिका का नाम परिणामों में मिलता है और इसके बाद ट्विटर पर भी रश्मिका नाशनल क्रश हाश्टाग के साथ ट्रेंड करने लगी हैं और इसके बाद ही रश्मिका ने इसका स्क्रीन शोट अपने ट्विटर अकाउंट से शेर भी किया उन्हों प्रिया है रश्मिका ने कंडर तमिल और तेलगू फिल्मों में काम किया है और रश्मिका ने 2016 में किरिक पार्टी फिल्म से कंडर सिनिमा में डेब्यू किया था इस फिल्म में रश्मिका की अदाकारी खूब पारीफ की गई थी और फिल्म उस साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई थी जिसमें से एक साल बाद ही 2017 में आक्ट्रिस में फिल्म के हीरो रक्षित शेटी के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछी महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की यह अभिनेतरी साउथ की टॉप अक्रिस में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रश्मेका की जोड़ी बनाए गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रश्मेका साउथ के मशूर अभिनीता सूर्य जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरवाई पोट्रो के सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर रहे हैं और उनकी 40 फी फिल्म होगी टुटर पर पहले ही गोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रह अलु अरहा का जनम दिन पुष्पा के सेट पर मनाया बता दे इस वक्त पुष्प की शूटिंग अंधर प्रदेश में हो रही है और वहीं अपनी पॉपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेर करने जा रही है लेकिन सारी फिल्म एदेले मुश्किल जब रंवीर कपूर ने नौ साल बड़ी आक्ट्रेस आईश्वर्या राय पर अपने से छोटी उम्र के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखे कैसे समय बदल गया वहीं क्या समय सही में बदल गया या केवल समय मेल आक्कस के लिए समय बदला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुष्पा में विलिन विजय सेदुपती इतने मशूर है अपनी आक्टिंग का लोहा मनवाच चुके विजय सेदुपती साउथ के राजकुमार राओ या आयुश्मान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स्वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टर के साथ विजय प्रडियूसर, लिरिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय तमिल फिल्मों में मुख्य रूप में काम करते हैं इसके अलावा कुछ तेल्गू, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं अभिनीता को उनके प्रशन सकों और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है पीजा, सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेटुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अवार्ट्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अवार्ट्स का सिलसला बरकरा रखेंगे और जल थी वो अरेतु हसन के साथ फिल्म लाबम में भी दिखाई देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अवार्ट्स जीतने के बाद पुश्पा में विलन का करदार निभाना आसान होगा विजय सेटुपती के लिए क्या होगा वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई हो इसे लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिग्राथ स्टूलियोस को इस वीडियो के स्क्रिप्ट सिम्रन रावत ने लिखी है इतनी सी बात के लिए इतना वालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंद कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुश्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे सेतु पती हो रहे है ट्विटर पर बदनाम आंतरप्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुश्पा की शूटिंग शूरू और क्या इस बार अलू अरजुन से हित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तों आपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या आपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जेहां दोस्तो इस बार लगता है स्टाइल स्टार अलू अर्जुन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं 12 नवंबर से शुरू हुई अलू अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग के लिए आंतरप्रदेश के शेश्चलम जंगलों में पहुची पूरी टीम यहां दोस्तों फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रंगी शूर्ट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बनी का अफ़तार जहां दोस्तों अलू अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फिर्स लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोशल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया दोस्तों आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालक दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को नियमे तद्धार पर कोविड-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलु अरजुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकवन अधिकारी की भूमिका निभाती नजर आने वाली है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अबिनीता विजे सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तों नेगिटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ फ्रिकेट से संबंद है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तों विजे सेतुपती श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरली धरम की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्टर रिलीज हुआ है ये motion poster release होते ही तमिल लोगों ने विज्ज सेत्पती पर हमला बोल दिया जी है दोस्तों उनका कहना है कि लाखो तमिलों के हत्यारे श्री लंका देश के क्रक्रिच सितारे की बायोपिक में काम करना एक दम गलत है जही हां दोस्तों मुथेया मुली धरन पर बन रही इस फिल्म का नाम 800 है ट्विटर पर अब तक लाखों लोग है शाक शेम ओन विजे से तुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं दोस्तों लोग विजे से तुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़े से विजे का फिल्म पुश्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा ज़िया हाँ दोस्तो जब फिल्म के सितारे विज़े से तुपति मुश्खिलों में पसे हुए हैं दूसरी तरह फिल्म की हरोईन रश्मिका भी इनिकम टाक्स के चक्रों में पसे हैं दोस्तों रश्मिका को साउट की सबसे महेंगी हिरोईन भी कहा जाता है और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स डिपार्टमेंट ने चापा मारा है अधिकारियों की जार्च परताल दौरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए है जी कश के अलावा घर से प्रॉपेटी के कागLES बरामद हुए हैं वहीं रश्मिका के मादा परिता इंकम टाक्स के चापे पर कुछ भी ब्यक्त करने से बच रहे हैं रश्मिका के बैंक की जान बीन की जा रही है और रश्मिका केवल 24 साल की है और इतनी सी उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपरेट फिल्मों के साथ महेश भाबू और अलू अर्जुन जैसे बड़े कलकारों के साथ काम करने का मौका पाया दोस्तों भई क्या जानते हैं साथ की स्चोल बुली सी दिखने वाली आक्ट्रिस के पीचे छुपी है एक दुखबरी दास्तान हजारों को अपनी क्यूट अदाओं से घायर कर चुकी है रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़े से काफी मायूस थी लेकिन अपनी समायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया दोस्तों 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिट शेटी से सगाई रचा दी थी लेकिन ताल मेला बन पाने की वज़े से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया दोस्तों महीं क्या गुर चाहती है अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बन दाना पोगरू और सुल्तान शामिल है तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटेबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा तो दोस्तों आज के पहुंची पुष्पा की तीम क्या लेना देना है इस लोकेशन का सिंग से अल्लो अजुन की आने वाली सिंग पुष्पा पर एक साहितिक साज श्रच्रे कारोप लगाया जारा है जिसे मूल रूप से लेखक वेमपली गंगाधर ने लिखा था वेमपली ने दावा किया है कि फिल्पुष्पा की कथानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी वही बता दें फिल्पुष्पा एक तेलगु आक्शन फिल्म होगी जो क्या साउथ को दी प्रमुग भाशाओं के बीच आई दरार हाल ही में लेकक वेमपली गं करने के एक छोटी सी कोशिश है उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि फिल्म को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है वेमपली गंगाधर आंदरप्रदेश के कड़पा जुले के खलेकक है 2011 में उनकी लगू कहानी संग्रा मोलाकला पुनमी के लिए उन्हें साहित्तक आदमी के युवा पुरुसकार में सम्मानित क्या गया था गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलकला पुनम्मी तेरा लगू कथाओं का संग रह ये किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था उनकी किताब माय नापू वो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकार जीता किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिल्म के निर्माताओं द्वारा अभी तक कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है हाल ही में चुरिंजीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोरी के लिए दोशी थेराए गया है लेखक राजेश मंडूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पठकता उनकी फिल्म के सम्बान थी वहीं पुषपा, सूकुमार द्वारा लिखित और निदेशिक नई तेलगू भाषा की आक्शन स्रिलर फिल्म है फिल्म में अलू अजुन और रश्मी का मंदाना मुख्य भूमिका में होंगे साथ ही प्रकाश राज और जगपती बाबो सहायक भूमिकाओं में होंगे यह फिल्म दिवाली में रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के कान इसकी रिलीज आगे खिसका दी गई निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फ़र्स लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रडेमियों और अलू के प्रशन्शकों के बीच अच्छी चर्चा पैदा की अब सुकमार की फिल्म में पुष्पा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है बनी इस फिल्म में पुष्प राज की भूमी का निभाने वाले हैं इसे मैत्री मूवी में एकस द्वारा बैंक रोल किया जा रहा है फिल्म का स्केडिूल विशाखा पत्नम में एक विश्च रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमान में पुष्पा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चल रहा है स्थापित की जुड़ी है और कहानी तेरमुला के पहाड़ी शेतर शेष्चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की जुआएगी स्थाइलिश टार अलुअ जुने अपनी लॉरी ज्राइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चित्रित करने के लिए पूरी तरह तयार है इस लॉकडाउन के दुराँ रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी फिल्म के निर्माताओं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वह फिल्म में एक आक्शन सीक्विंस के लिए के लिए 6 करोड रूपे की भारी भरपाई करने वाले हैं जिस वज़े से ये फिल्म एक काफी एहन सीक्विंस रहेगी वहीं इस सीक्वेंस में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी ना चूट जाए बना बैक्ग्राउंड में 2007 के फिल्म एक 40 की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी चूटी चलना पड़ जाएगा मीडिया में एक्टरस रश्मिका मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए काप्चर किया और हमारा नुमान है कि वह फिल्म पुश्पा के सेट की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पैंडे डियर कॉमरे रभिनेटरी काले रंग की स्टाइल में स्वैट के साथ गुमती दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट रश्वा लगाए वैं दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बता है स्टालिस्ट और अलू अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका भही क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलू अर्जुन और रश्मिका के वीच फिल्मी केमेस्ट्री जमेंगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हमारे चानल अलू अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके हैं? कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन? क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते? अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलू अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलू अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्हों ने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो यह बहुत जादा सूपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी बार-बार इन्हें खबरे देनी पड़ती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियोंस के लिए स्पेशल ही अलू अर्जुन मेहनत कर रहे हैं क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लिकिन फिर्स टाइम हो रहा है तो अलू अर्जुन ने पूरे जान छोग दी है पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी ये बॉलिवट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आ आने वाला है दोस्तों ये बात वागए बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगडी है रश्मे का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लिया तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एकसाब से लगाया जाए और सैंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाया देंगे अलु अरजुन उनकी तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का ये एरा है जिसमें कि अलु अरजुन की जो हाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे की अलु अरजुन का लोग जो की कर्ली हैर उन्होंने केरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रही है उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत जादा एकस्प्रेसिव अलु अरजुन नजर आ रहे हैं और फिल्म में भी इसी तरह का धमाल मचाते वे नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा का ये जरूर बताईए और ये नॉर्थ में कितना अपको क्या लगता है आपको क्या लगता है बोक्स ओफिस के लिए आज से नीचे कमें सेक्शन में पनी राह जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए इतनी सी बात के लिए इतना वायलेंस मेरी यही प्रॉबलम है सर मारता ज्यादा हों किनता कम गिन कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं ऐसा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जीवर सूता और गुस्सा अलू अरजुन के अपकमिंग फिल्म पुषपा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुषपा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़ट में बनाया जा रहा है पुषपा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियो मैं हूं सोनी कजवाल बात करेंगे साउट के स्टाइल स्टार अलू अरजुन के जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुषपा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोग शेयर क हो इसलिए उन्होंटे कड़ी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते है इसके लावा आपको ब रिडेक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगाया जा सकता है कि अच्छे खासी ओपनिंग देगा हिंदी की अगर हम बात करें और हंडर्ड परसंट ओक्यूपेंसे रहे थेटर्स में अगर पैंडेमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटर्स में त करें ना कलेक्शन का यह कर रही लेगी हाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह टोटल अवरौल कि दोल करोड कें तो deso 데ắt Ben तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो पांसो करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइ यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डव जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैंफोलिंग काफी तग्री है इसके लावा उनके अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दर्जर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्र इसमें होने वाले है एक और विलन का लाम सामने आचुका है वो है आरिया और आरिया अलुर्जन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं तो आपको क्या लगता है कितना करोड का यह कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिक्राद स्टूडियो में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुछपा से जुड़े कुछ नए अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को ए रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द ही अलु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही है दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर्शक ह पुश्पा जो फिल्म में अलु अरजुन की किरदार का नाम भी रहेगा और ये फिल्म आंदर प्रदेश की जंगलुक से लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अरजुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलु साल के सभी नीतरी ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबु के साथ सरीलेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें तो ये नौन ग्लामरिस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलू अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंधरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं वही के जीएफ की श पेले रश्मिका को फिल्म में मुरुनाल वाला किरदार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे चिकी हैं सुन्दर और टालेंड़ आक्ट्रिस पर जीहा सैंजलीला भंसाली जिन्ह एक मिना ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और यह खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीर्शक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आर्जुन फिल्म पुष्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हित फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुष्पा को मैथ्री मेकर्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आर्जुन और डारेक्टर को औरतला शिवा के साथ फिल वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की राम चरण के साथ हिट फिल्म रांग स्थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्र पर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच की अज गया था अलू अर्जुन्स टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिव पा आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंट्स करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिगराथ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्न ने लिए स्टूरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस किया है साथ इंडियन सिर्मा अपनी बेहतर इन फिल्म के साथ तेजी से पॉप्लिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एन एंटर्टेनिंग स्टॉर तो हम सेफली यह कह सकते है कि कॉंटेन के मामले में अब बस बॉलिवड ही नहीं बल्कि साथ में ही कई रीजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके है और कई केसे में तो बॉलिवड से बढ़िया कॉंटेन परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउथ सिनेमा की पुश्मी का मंदाना की मच अवाइटेट फिल्म पुश्पा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस त्यालगो फिल्म की एंटिसिपेशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेर सेनलूट की तसकारी पर बेस जिसमें अ प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आई यह डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लोट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर अरजुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैंडल उट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफी को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अरजुन और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले हैं से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉनफ्लिक्ट होगा अरजुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फोरेंसिक रिपूर्ट की मदद से इस कॉन्क्लूशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरस्ट में इसलिए अलु अरजुन खुद भी रेर सैंडलूट का स चल जाता है अपने फोरस्ट प्रोजेक्ट पर काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मू उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे है अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत अपने सूपस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनम दिन के मौके पर अलग-अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेर किया गया था जिसमें की अ अब बात निकल के आ रही है वह सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलू अर्जुन ने अज ही अनौन्स कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें की उनके हाथ में कुलहाडी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो एक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलू इसे मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलू अर्जुने से कैप्शन दिया है है हाश्टेग पुष्पा लोडिंग इन थियेटर स्रॉम 13 ओफ ऑगस्ट 2021 एक्साइटेड तु मीट यू अल इन सिनेमाज दिस यार और सर्फ अलू अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा एक्साइट हैं वो फिर से वहीं मैजिक क्रियेट करेंगे वहीं दोस्तों आ एक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डारेक्ट करें हैं सुकुमार जो कि अलू अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उन्हें डारेक्ट कर चुके हैं फिल्में अलू अर्जुन के अलावा आपको विजह सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबू जैसे कालाका नजर आएंगे ये फिल्म लाल चंदन यानि कि सैंडल वूर्ड जो लकडी होती है उसकी तसकरी पर आधारित है फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द गूमती वही नजर आएगी ये दक्षिडी आंध्र प्रदेश में पूर्वी घाट के पहा पुष्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में जरू बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को ये फिल्म रिलीस होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है इस फिल्म के लिए जल्दी से लिग डालिये नीचे कॉमें सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिव सुकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर, प्रिड्यूसर और स्ट्रीम राइटर है जो की प्रीडॉमिनेटली तेगु सिनेमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शरुवांत आज राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भी असिस्ट किया ह सुकुमार ने अपना डिरेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या के द्वारा किया था और ये फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया प्यूस किया गया था फिल्म पुष्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कॉरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुष्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलवू तमिल मल्यालम हिंदी और कनट वर्जिन में डब्ड किया जाने वाला है जैनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका नेक साथ में सुकुमार के फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को फॉर्मली लॉंच किया गया था अक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डायरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था के एथी रैपिडली फॉल्स पर फिल्म पुश्पा का फर्स स्केडूल के रुला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड-19 पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टांट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतु पती ब और प्रकाश राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जुलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कन्नड़ा के फेमस आक्टर धनन अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्क्राइस वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लोटिंगे एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाल इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा उन किनता कम गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंगे एए सर मैं असा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता हूँ नीन दाती है तो जीवर सूता हूँ और गुश्सा आता है तो प्रॉब कर लगता हूँ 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 कर दो कर दो क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉन्ट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सबी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिगराश वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इंडियन फिल्म हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वोजिन की प्रडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रडक्शन ने किया था उसके बाद बाहुबली स्टार प्रभास की पुपिलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहु को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिल मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रुलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी जया प्राड़ा एश्वर्या राय असिन दिपिका पादुकोन तापसी पन्नू जैसी को ज नहीं हासिल कर पाई हाला कि वह सब 6 में बहुत ही बड़े सिटारे अभी-भीजात में विजे की फिल्म में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथ ही साथ जीा के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना को पिछले शान्न क्र dadamento chat श्रौन का टाइटल मिला था ये एकम्राश प और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनु ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्म में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हाँ कह दिया था इसमें उनके उपसिट होंगे सिधात मलहोतरा मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तना की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के opposite फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अर्जुन की एक फिल्म आई अलू अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहा जा सकता है कि अलू अर्जुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश में का कि उस ख्वाइश की वज देंगे इस जवार का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वैल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में मीजे कमिंग बॉक्स में अपनी राज शेयर करें हुआ है पुष्पा केतने वाद्स जीट चुकी है रश्मे कमंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है में तहे दिल से आप सब का स्वागत करती हूँ बॉलिगराद स्टूडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंगे अपकमिंग फिल्म पुष्पा के बारे में तो दोस्तों आप इस वीडियो को एं तक जरूर देखें ताकि सारी अपडेट्स आप तक पहुत सकें और अगर अभी तक आपने हमाई चानल पर अपनी फेवरेट मूवी से रूलेटेट्स नहीं देखे हैं तो जल्दी से हमाई चानल को सब्सक्राइब करें और बाकी वीडियोस चेक कर लीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के जैसा कि आप सब जानते हैं कि पुश्पाइक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांगवज आक्षिंत्रुला फिल्म है जिसको लिखा और डारेक्शन कर रहे हैं इसे प्रडियोस किया है नवीन यरनेनी और वाई रवी शंगर ने जो मैथ्री मुवी मेकर्स के असोसियेशन में मुट्टम से टी मीडिया से हैं अब दफिल्म स्टार अलु अर्जुन आन रश्मी का मंदिना जबकि जगपती बाबु भी है प्रकाश राज धनन जय और दावा करते हुए कि फिल्म का टीजर अलु अर्जुन के जनन दिन पर रिलीज किया जाएगा जो की 8 एप्रिल को होगा वर्तमान में निर्माता फिल्म के लिए रश्मिका मंदिना के हिस्से की शूटिंग कर रहे हैं और रश्मिका जो की प्रमुक महिला का किरदार निभा पुष्णा भी की थी उन्होंने लिखा था टीम पुष्पा ने नवेंबर 2020 और जनवरी 2021 के दोरान राम चोद्रपंग और मेर्दी मुली के एजेंसी छेतरों में दो बिजिस स्केडियूल्स रापप किये हैं अब हम अपने शूट में सहयोग और सहयोग के लिए आदिवा से फिर से वापस आजाएंगे उन्होंने ट्विटर पर लिखा वहीं अगर हम रश्मे का मंदना की अपकमिंग फिल्म की बात करें तो उस लिस्ट में पुष्पा के साथ साथ शामिल है मिशिन मन्जू अदवालू मिकु जोहालू और सुल्तान इस सारी फिल्में 2021 में ही र उन्होंतरिक पाठी बेस्ट अक्रेस पर अन्जानी पुत्र बेस्ट अक्रेस फौर गीता ओर और क्रिटिक सवर बेस्ट अच्रेस अवउर्ड वहीं उन्ने में नौन बिखेर पाएंगे फिल्म में अपनी कूटनेस अर होटनेस के साथ और अलो अर्जुन के साथ काम में उनकी फिल्म हिट होगी या फिर नहीं हमें कमेंस हे slang वोडि वायला लान दधे हो यवर कने खिल साथ अब अब धू-अब इन कारोनों से हुई पुश्पा फिल्म के शूट शीरियों में देरी क्या इस दिले की वज़ा से पुश्पा की रिलीस डेट पर भी फर्ग पर सकता है पॉलिग्रेट स्टूडियोज में आपका स्वागत है अलो अर्जुन ने एक दो वर्ट्स में ही पुश्पा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म्स और टेलेविशन के फुल फॉर्म में काम करने का सिलसिला अभी दो तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था कि अभी से ही इसमें आच्छाने आने लगी पढ़ते हुए कॉवीट के इसे एक बार फिर से इंडिया के लिए सरदत बने हुए है और इसी कारण से काफी सारे मूवीस या तो थियेट्रिकल रिलिस को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर सुर्डेंटली शूट होड़े ही फिल्म के शूट शूट शिडियूल में गड़बरी होड़ गई है और कास्ट और क्रियू की सेफटी को मद्यनजार रगती हुए इन शिडियूल को अभी पोस्टपॉन ही करने में मेकर्स ज्यादा तवाजो दे रहे है इसे डिले का शिकार हुई है अलो अर्जुन की पैन इंडिया रिलीस पुषपा इस फिल्म की शूट स्टार्ट हुए काफी टाइम तो हो चुका है पर अभी तन्थ इस मैसिव प्रोजेक्ट के दो शिडियूल ही पूरे हो पाए थे अब जैसे ही इसका अगले शिडियूल की तयारी कास्ट इंड क्रियू ने शुड़ू की तो इनका रास्दा काथ लिया कोडोना ने क्योंकि फिल्म काफी बर स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है इसमें क्रियू भी काफी ज्यादा काम कर रहा है इसलिए डारेक्टर साहिब सुकुमार ने सेफटी को चुनते हुए शूट को तालने की सला बनाई है इसलिए इस डिले का असर सीधा इस फिल्म की रिलीस पे ज़रूर पढ़ने वाला है और मेकर्स के लिए रिलीस की डेडलाइन को पकर रखताना लगबग नामोंकिन सा हो जाएगा पर जैसे कि हम सब जानते हैं सुकुमार एक ऐसा डारेक्टर है जो शूट के मामले में कोई जलबाजी नहीं दिखाते इनका सिधानती यही है टाइम चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबक तो शूट तभी शूडू होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस दिले की भरपाई फिल्म की रिलीस डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी पड़े हाला कि रिलीस डेट पे मेकर्स तभी कुछ फाइनलाइस कर पाएंगे जब फिल्म के शीडियूल टाइम से शुट हो पाएंगे और शीडियूल में देरी का सीधा मतलब है रिलीस में देरी पुषपा को लेकर अभी तक कोई खास अपडेट नहीं आया है लेकिन कायास तो ये भी लग रहे थे कि शायद मेकर्स इसका टीजर अर्जुन के बरदे 8 अप्रेल को रिलीस कर दे अब ये वायदा पूरा होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभ जब उनसे पुषपा की शूट के बारे में डीटेल पूछी गई तो उन्होंने इस सिर्फ दो शवदों में बयान किया कगे देले जिसका लूसी मतलब ये है कि फिल्म की शूट मस्ट तेजी से चल रहा है लेकिन इसी तेजी पे लगामब लगने ही वाला है वजा है प्यूं मान ही लो कि शूट मस्ट दो सो की स्पीड से चल रही तो इसी बीच कोरुना नाम का स्पीड ब्रेकर सामने आ गया अब इसी कारण से स्पीड तो कम करनी ही पड़ेगी और ये ही करना भी पड़ा है पुषपा फिल्म के मेकर को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही साथ के सूपरस्टार अलू अर्जुन और रश्मी का वंदना के फिल्म पुषपा की पहली जलक सामने आ गई है इसका खुलाशा करते हुए मेकरस ने एक धमाकेदार वीडियो शेयर किया है इस वीडियो को देखने के बाद अलू अर्जुन के फैंस कर अपडेट सामने आया था मेकरस ने फिल्म के विलन से फैंस को इंट्रोड्यूस करा दिया जहां बताया कि इस फिल्म में नैशनल अवार्ड विनर मलयालम एक्टर फहाद फासिल फिल्म में विलन के कैरेक्टर निभाएंगे इसक्रिन पर अलू अर्जुन और फहाद की देखने लायक होगी दोस्तों बात करें फर्स्ट लुक की तो वीडियो में देखने को मिला कि इसमें कोई एक व्यक्ती जंगलों के बीच भाग रहे जिसके दोनों हाथ पीछे हैं हाथों में रसी बंदी है और पूरा चेहरा लाल कपड़े से ढखा हुआ है अगर बैक्ग को रिलीज होगी आपको बताते कि इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार यह फिल्म 13 अगस्त को तेलगू तमिल हिंदी कनड और मल्यालम में रिलीज होने वाली है इसे प्रोड्यूस करें मैत्री मूवी मेकर्स और मुत्तु सेटी दोस्तों बात करें मेकर्स की फिल अरजुन मैसिव स्टार पावर हैं इसलिए मैं पूरा विश्वास है कि इसकी कहानी को ज्यादा लोग पसंद करेंगे पुश्पाफ फिल्म की कहानी एक एक्शन एंटर्टेनिंग स्टोरी है जिसके जरीए दर्शों को फ्रेस और जबर दस्त कॉंसेप्ट देखने को मिले है तो दोस्तों आपको कैसे लगा यह फिर्स्ट ग्लिम्प आफ पुश्पाफ फिल्म नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राइश इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही ब्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं किंता कम गिन कर मारने के लिए यह कुछ टाइटिंग थोड़ी है ऐसा कौन सा कारण था जिसकी वज़े से पुश्पा मूवी से विजे सेतु पती की एक्जिट हो गई और उनकी जगह कौन लेने वाले हैं साउट स्टार अलू अजन की नेक्स्ट फिल्म पुश्पा के लिए सभी लोग काफी एक्साइट हैं और ये जानना चाहते हैं कि 2020 की हिट अल्ला वैकुंठ पूरा मलू के बाद वो क्या कुछ नया लेकर आ रहेंगे इनके रोल के बारे में हमें जादा कुछ पता नहीं लेकिन हीरो हिरोन के अलावा एक और इंपॉर्टन रोल होता है स्टोरी में जी हाँ वो है विलन का तो जी विलन के रोल के लिए भी मेकर्स ने एतागड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर है जो साइड रोल में होके भी में अक्टर की परफॉर्मेंस को डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में विलन पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देखा है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखला देखा तुम जड़ा सा खून देखर इतुना तर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसके कोई की मत ने है हूँ जिसका तिल पतरका उसको फारगने पटता अब जुस्दान में बहादर बेटों की तब हैं इस मलक इमिटी उचके अगूंसे महना आई हूए उनने एक राक्चस को तो दबोच हुआ लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लिए अन्नावार्ट यहाँ ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को इसकी जड़ों से ही इगला देगा तुम जड़ा साथ खुन बिखकर इतना तर गए इससे पहले कि मैं खुन की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पतर का उसको फर्ग नहीं बड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तब ही लिए है इस मलक इमिटी उटके खुन से बहना रही है उनने एक राक्षस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिए थाक्षस यहां ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी पेजिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला दिया तुम जड़ा सा खून देकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां पहद मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पफरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है अबने एक राक्चस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लिए इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखला दिया तुम जड़ा सा खून पे कर इतना तर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल अप्था का उसको फार्ख नहीं पड़ता जोसिता है जोस्तान में बाद शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को नूढ़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट डिपलॉई थी पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लटपद शोड़ पर जिने आठ दोलियों के निशान जिन पर भरूसा करते है उनसे दुखा खाना क्या होता है मुझे पता है इसे छोड़ के गलती कर दिया कर देने का था हुसे इसे इसे स्टाटी मत चुखानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी फड़ गई थी क्या अरे फ्किया करता हम नहीं हुई कुश्पा नाम सुख्या फ्लावर समझे क्या हुई मैं तरी टांग अड़ाने को नहीं आया राज करने के लिए आया मैं पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पुल से लग पच्छोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ए यह क्या कर रहा है तुछ पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलियां वो तो चरा है कि पुश्पा कम भी रूप से जखमी गवा है शेशा चलम की जंगलों में पुश्पा कुट्मूने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूट डिपलॉई है अब पस यह देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कामाता था बल तुमालम है तिया का पुश्पा नों पैसों का क्या को पुश्पा नहीं कर वा है पुश्पा नहीं हमारे एक है पन्दाए पर यह वो आम परी बूप को खाना कहला था कि रेकिंग मेंग्स जंगलों में लगाए गए वालाइफ सॉवलेंस का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है यह कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे स्टी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुश्पा आया है अब रूल मुश्पा का शेशाचलम के जंगलों में पुश्पा को धूड़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनिट डिपलॉई की भावरा पेट के पहाड़ियों पर पुलीस ने पुश्पा फी कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्वत शोड़ने आठ दूलियों के निशाद जिन पर भरोसा करते हैं उनसे दूखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़के गल्ती कर दिया कर देने का था उसे फश्वारिक्ट का रहते है कि अ जब होता है सब्दैक्द करें मंहुए जब है उसे सथी पाच्च खानी पड़ेगी मुझे इदर था तब तेरी भड़ गई थी क्या कि अरेफ्स की अगड़ता हम नहीं हुई पुश्पा नाम सुक्या फ्लावर्स अंजे क्या मैं इतरी टांग अड़ाने को नहीं आया राज करने के लिए आया मैं पहारी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पूल से लगपत शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ए यह क्या कर रहा है तू गोलियों से घायल पुश्पा हुआ दिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलिया उपता चला है कि पुश्पा कम भी रूप से जखनी गुआ है शेशाचलम के जंगलों में पुश्पा को नूने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूने डिपलोई कि है अब पस यह देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कामाता था पल तुमाला महितिया का पुश्पा ने पैसो का क्या प्रेटी के शादी पुश्पा नहीं कर वाएं पुश्पा नहीं हमारे लिए गषब पर बाएं पर यह वो आमगरी को खाना कही लाथा था Breaking News जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्विलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है यह कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुश्पा आया है अब रून पुश्पा का वीडियो बात्री का ग्रीज करते हैं यह जगे वीजों टून पुश्पा करते हैं यह बात्री का झाल है वीजों टुश्पा करते हैं झाल झाल